यूपी के सीतापूर थाना महमुदाबाद के सेट राम गुलाल मेमोरियल विद्याले की कक्षा नो की शात्रा पलक को एक ट्रक ने टक्कर मार दी पलक अवस्थी जिसके पिता का नाम प्रभात चंद्र अवस्थी है और जो की ग्राम कासा कोतवाली महमुदाबाद जिले सीतापूर की है उसका एकसिडेंट हुआ और तब हुआ जब वो छात्रा विध्याले में छुटी होने के बाद अपने घर जा रही थी छात्रा जैसे ह रेलो इस्टेशन के सामने पहुँची एक ट्रक ने उसे जोरदार तरीके से टक्कर मार दी जिससे उसका पेर बुरी तरह से जखक्मी हो गया अब उसका इलाज स्वास्त सामुदाई केंदर में चल रहा है आपको बता दे के पुलिस भी इस मामले में अपनी कारवाही में जुट चुकी है और पुलिस ने ट्रक को अपनी हिरासत में ले लिया है और अगरिम कारवाही कर रही है सितापुर से ये थी दिपेंदरेयादव की रिपोर्ट